Hello students, today in this video we are going to learn infinitive. ऐसा इन्फिनिटिव जो विथ टू होता है, विदाउट टू नहीं होता। आपको हमने नॉन फाइनाइट का वीडियो जारी कर चुके हैं, उसको आप अच्छे से देख लीजिए, समझ लीजिए, तब आपको पता लग जाएगा। इसमें हम बहुत ही महत्वपूर्ण इन्फिनिटिव, इसको समझे बिना आप नॉन फाइनाइट को नहीं समझ सकते और ग्रामर की समझ आपकी अच्छी नहीं हो सकती। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इन्फिनिटिव विथ टू। आप जानते हैं वर्ब दो तरह की होती हैं, फाइनाइट वर्ब जिनको फाइनाइट्स भी बोलते हैं, दूसरी नॉन फाइनाइट वर्ब जिनको नॉन फाइनाइट्स भी बोलते हैं। तो फाइनाइट वर्ब क्या होती हैं ये आपको नॉन फाइनाइट्स के वीडियो में हम बता चुके हैं, जिसकी लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। फाइनाइट वर्ब वो होती हैं जो कि सब्जेक्ट और नंबर और पर्सन के अकॉर्डिंग चेंज हो जाती हैं, यानी ऐसी वर्ब जो सब्जेक्ट के अनुसार बदल जाती है, उसमें एस आई एस लग जाता है, कुछ भी चेंज हो जाता है, तो वो वर्ब फाइनाइट वर्ब होती है। परंतु नॉन फाइनाइट वर्ब वो होती है ऐसी वर्ब जो सब्जेक्ट टेंस के अनुसार चेंज नहीं होती है, वो नॉन फाइनाइट्स होती है। आप बिल्कुल नॉन फाइनाइट का वीडियो देख लीजिए, सारी बातें आपकी क्लियर हो जाएंगी। नॉन फाइनाइट्स तीन प्रकार के होते हैं। इन्फिनिटिव, जिसमें कि दोनों तरह के इन्फिनिटिव होते हैं, विथ टू और विदाउट टू। विथ टू को हम इस वीडियो में देखेंगे। ऐसा इन्फिनिटिव जिसमें टू के बाद फर्स्ट फॉर्म आती है मेन वर्ब की, उसको हम इस वीडियो में समझेंगे और इसके बाद बेयर इन्फिनिटिव आएंगे विदाउट टू, उसको हम अगले वीडियो में लेंगे। दूसरा नॉन फाइनाइट का प्रकार होता है gerund, जो कि वर्ब में आईएनजी होती है, इसको वर्बल Noun भी कहते हैं। तीसरा प्रकार होता है participle, जिसमें भी वर्ब में आईएनजी होती है और वर्बल एडजेक्टिव भी इसको बोलते हैं। Participle भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, इसके हम वीडियो आगे जारी कर चुके हैं। तो अब नॉन फाइनाइट में आज के इस वीडियो में हम आपको सीमित कर रहे हैं केवल इन्फिनिटिव तक। आप थोड़ा-थोड़ा करके समझेंगे अलग-अलग वीडियो में तो आप बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। तो इन्फिनिटिव क्या होते हैं, आप स्क्रीन पर ध्यान से आराम से पढ़ें। जब वर्ब के फर्स्ट फॉर्म, कोई भी वर्ब है उसका first form, present form, first form से मतलब होता है प्रेजेंट फॉर्म, उसके पहले टू लगा हो, to help, to study, to watch, ठीक है ना, इस तरीके से फर्स्ट फॉर्म के पहले टू लगा हो। अथवा हम इस बात को ऐसे कह सकते हैं, जब फर्स्ट फॉर्म वाक्य की मेन वर्ब के पश्चात आए। दूसरा तरीका ये भी होता है, किसी वाक्य में दो वर्ब दिए हैं आपको दिख रहा है, तो उसमें फर्स्ट फॉर्म एक और वर्ब है मेन वर्ब, उसके बाद में आए, तो भी वो इन्फिनिटिव होगी। तीसरा प्रकार टू हैव के साथ क्रिया का थर्ड फॉर्म आए तो इन सब प्रकार की क्रियाओं को इन्फिनिटिव कहते हैं। मतलब ये हुआ कि आप स्क्रीन पर देखें, टू प्लस फर्स्ट फॉर्म ये इन्फिनिटिव होता है। जैसे ये सेंटेंस है टू एयर इज ह्यूमन, ठीक है ना, तो गलती करना आदमी, ये आदमी गलती करता है, तो ये टू एर इज ह्यूमन, ये टू एर सब्जेक्ट का काम कर रहा है, ये इन्फिनिटिव है। फिर दूसरा देखें first form after main verb, ये मेन वर्ब है बेड, इसके बाद में गो आया है, ये ग्रीन कलर से जो हमने लिखा है ये इन्फिनिटिव है, जो कि इन्फिनिटिव का काम कर रहा है, मेन वर्ब के पश्चात आया है, तो वो इन्फिनिटिव है। तीसरा ये होता है to have plus third form, यानी टू हैव के बाद थर्ड फॉर्म आती है तो वो इन्फिनिटिव होता है। तो ये तीन तरीके से आप देख रहे हैं ये इन्फिनिटिव होते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इन्फिनिटिव के बारे में आप देख लें। जब वाक्य का सब्जेक्ट वाक्य में आए हुए फर्स्ट फॉर्म का कर्ता न होकर, जब वाक्य का सब्जेक्ट यानी कोई भी वाक्य है उसमें जो सब्जेक्ट है कर्ता है, वो वाक्य में आए हुए फर्स्ट फॉर्म का कर्ता न होकर किसी अन्य क्रिया का कर्ता हो तो फर्स्ट फॉर्म इन्फिनिटिव होती है, होता है। मतलब जैसे आप सेंटेंस देख रहे हैं आई वांट टू गो, तो यहाँ ये सेंटेंस है मैं जाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वांट है और ये गो है, तो आई जो सब्जेक्ट है वो वांट क्रिया का सब्जेक्ट है, ना कि टू गो का। ये कहने का मतलब है जब वाक्य का सब्जेक्ट वाक्य में आए हुए फर्स्ट फॉर्म का कर्ता न होकर किसी अन्य क्रिया का कर्ता हो तो फर्स्ट फॉर्म इन्फिनिटिव होता है। ऐसी स्थिति में फर्स्ट फॉर्म कर्ता द्वारा सीमित नहीं होता, यानी जो इन्फिनिटिव है टू गो, इसका कर्ता से कोई रिलेशन नहीं है, नहीं इसमें ये, इससे ये प्रभावित होता है, क्योंकि हम जो भी एस आई एस करेंगे टेंस के अनुसार टेंस बदलेगा या सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग एस आई एस लगेगी, तो वो सब वांट में होगा, यानी जो मेन वर्ब है उसमें होगा, वो इस सब्जेक्ट से सीमित है। तो वांट यहाँ पर फाइनाइट वर्ब है, टू गो यहाँ पर इन्फिनिटिव है, तो इसी कारण इसे इन्फिनिटिव अर्थात असीमित क्रिया कहते हैं, क्योंकि टू गो जो है फर्स्ट फॉर्म वो कर्ता द्वारा सीमित नहीं होती। मैं जाना चाहता हूं, यहाँ ना जो आता है ये आप देख सकते हैं, इन्फिनिटिव का हिंदी अर्थ ना या ने लगा हुआ निकलता है। जब भी आप कोई सेंटेंस का अर्थ निकालेंगे हिंदी में तो वाक्य में यदि ना या ने लगा हुआ निकले तो वो इन्फिनिटिव है। जैसे आप देख रहे हैं आई वांट टू गो, तो इसका अर्थ है मैं जाना चाहता हूं, तो गो में है लगा हुआ ना, गो यानी जाना, तो ना लगा हुआ जो है वो वर्ब इन्फिनिटिव होती है।
अब आप देखें kinds of infinitive. आपने देखा अभी तक कि इन्फिनिटिव को परिभाषित कैसे करेंगे हम, क्या होती है, टू प्लस फर्स्ट फॉर्म होती है और <clears throat> तीन प्रकार की हमने आपको बताई। अब आप इसको जानना आपको जरूरी है कि इन्फिनिटिव के प्रकार दो तरीके से होते हैं, एक तो Simple और नॉन इन्फिनिटिव। आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इसको simple infinitive भी कहते हैं या इसको नॉन इन्फिनिटिव भी कहते हैं। दूसरा प्रकार होता है gerundial infinitive. अब यहाँ हम इन दोनों इन्फिनिटिव को पढ़ेंगे। इन दोनों को पढ़ के आप बिल्कुल इन्फिनिटिव के बारे में क्लियर हो जाएंगे, इन्फिनिटिव के प्रकारों के बारे में। तो अभी हम infinitive with to की बात कर रहे हैं, इसमें इन्फिनिटिव विदाउट टू की बात नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखें। तो Simple और नॉन इन्फिनिटिव क्या होते हैं, gerundial infinitive क्या होते हैं, ये हमको समझना है। देखें simple infinitive, इसका ही दूसरा नाम होता है नॉन इन्फिनिटिव। Simple infinitive या नॉन इन्फिनिटिव क्या होते हैं, इनका वाक्य, इनका प्रयोग वाक्य में Noun की तरह होता है, ठीक है ना। अब आपको दिख रहा है इनका, इसका नाम क्या है, noun infinitive. तो Noun की तरह काम करेंगे तो नॉन इन्फिनिटिव हो जाता है। अब हिंदी वाक्य में हम कैसे पता लगाएंगे किस प्रकार से कि ये नॉन इन्फिनिटिव वाला वाक्य है, तो आप ये देखें, जब हिंदी वाक्य के अंत में ना, ने को या ने वाला, इनमें से कोई भी लगा हो तो सामान्यतः यह सम simple infinitive और नॉन इन्फिनिटिव को व्यक्त करते हैं, ठीक है ना। ये एक सामान्य हिंदी सेंटेंस में पहचानने के लिए जब इंग्लिश वाक्य लिखा है आपने उसका हिंदी अर्थ दिमाग में सोचा, तो जब ये अर्थ निकलते हैं उस वर्ब में ना, ने को, ने वाला, तो वो simple infinitive या नॉन इन्फिनिटिव होता है। जैसे आप यहाँ देखें, ना अर्थ होना यदि है तो कैसे सेंटेंस होते हैं, टू वर्क is worship, मतलब इसका अर्थ है कार्य करना पूजा है। तो करना यानी आखिरी में क्या आ रहा है, ना, कार्य करना पूजा है, to work is worship. I wish to study English, मैं अंग्रेजी पढ़ना चाहता हूं। तो यहां पर टू स्टडी का अर्थ क्या है, पढ़ना, यानी करना, पढ़ना, लिखना। तो ये ना जो आता है तो वो simple infinitive होगा। दूसरा हम ने को या ने वाला, अब ये देखें सेंटेंस, ने को या ने वाला का अर्थ होना। जैसे ये वाक्य है he is about to go, यहां पर टू गो इन्फिनिटिव है। इस सेंटेंस का अर्थ है वह जाने को है या फिर वह जाने वाला है। दोनों तरीके से सेंटेंस को कह सकते हैं, वह जाने को है, वह जाने वाला है, he is about to go. तो यहां पर टू गो इन्फिनिटिव का अर्थ क्या निकल रहा है, को, जाने को, ने को या जाने वाला। दूसरा देखें, the dog is about to go, कुत्ता मरने को है या कुत्ता मरने वाला है, तो यहाँ ने को या ने वाला ये अर्थ निकलते हैं, तो भी ये simple infinitive और नॉन इन्फिनिटिव होता है। तो ये आपको याद रखना है, तो आप बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। दूसरा gerundial infinitive की बात करें, हमने आपको दो प्रकार के इन्फिनिटिव बताए, एक तो Simple noun infinitive जिसको कहते हैं, दूसरा gerundial infinitive। अब noun infinitive या simple infinitive आपने देखा Noun की तरह कार्य करता है, संज्ञा की तरह कार्य करता है, परंतु gerundial infinitive में यही डिफरेंस है कि ये किस लिए काम करता है। देखें, जब किसी इन्फिनिटिव का प्रयोग एडजेक्टिव या एडवर्ब की भांति होता है, कोई भी इन्फिनिटिव है टू प्लस फर्स्ट फॉर्म वाला Infinitive with to, उसका प्रयोग एडजेक्टिव या एडवर्ब की भांति होता है तो वह gerundial infinitive कहलाता है। इसकी पहचान यह है कि यदि हम वाक्य का अनुवाद हिंदी में करें तो इस इन्फिनिटिव का अर्थ क्या निकलता है, ने के लिए या करके, ते हुए, ने में। ये आप प्रैक्टिस से जब सेंटेंस को देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो जब इंग्लिश सेंटेंस का अर्थ हिंदी में इस तरीके से निकले और उसमें ये अर्थ आए वर्ब में, इन्फिनिटिव में, ने के लिए, करके, ते हुए, ने में, तो फिर वो gerundial infinitive होगा। और खास बात आप याद रखें, gerundial infinitive एडजेक्टिव या एडवर्ब की भांति कार्य करते हैं और नॉन इन्फिनिटिव Noun की तरह कार्य करते हैं। ये इन दोनों में अंतर है। अब देखें आप ने के लिए ये सेंटेंस का अर्थ होना किस प्रकार से लग रहा है। देखें, he goes to school to read, ठीक है, वह पढ़ने के लिए स्कूल जाता है। क्यों जाता है? यदि हम ये प्रश्न करते हैं इस फाइनाइट वर्ब से क्यों जाता है, तो आंसर में हमको gerundial infinitive मिल जाएगा, पढ़ने के लिए, to read. Man eat to live, आदमी रहने के लिए खाता है, जीने के लिए खाता है, तो क्यों खाता है? जीने के लिए, रहने के लिए, टू लिव, ठीक है ना। तो यहां आप देख सकते हैं इस प्रकार से ये gerundial infinitive करके अगला अर्थ होता है, करके अर्थ होना। तो यहां देखें, ये सेंटेंस देखें आप, my brother wept to see my poor condition, मेरा भाई मेरी गरीबी की स्थिति को देख करके, देख करके, टू सी देख करके रोया। तो टू सी का अर्थ क्या निकल रहा है? देख करके रोया, यानी करके जब होता है तो वो gerundial infinitive होगा। I was glad to meet her, मैं उससे मिल करके खुश था, मैं उससे मिल करके खुश था, तो मिल करके, टू मीट, ठीक है। अब एक अलग अर्थ देखें, ते हुए, I saw the sun rise, मैंने सूर्य को निकलते हुए देखा। We heard her सिंग, मैंने उसे गाते हुए देखा, तो ते हुए, ठीक है, तो ये gerundial infinitive होगा।
ने में अर्थ होना जब ये होता है, the novel is interesting to read, उपन्यास पढ़ने में रुचिकर है। पढ़ने में, टू रीड का अर्थ क्या निकल रहा है? पढ़ने में, यानी ने में। This boy is too weak to run, ये लड़का दौड़ने में, दौड़ने में, ठीक है, तो ने में, ते हुए, करके, ये जो अर्थ होते हैं तो वो gerundial infinitive होते हैं। अब हम इन दोनों जो प्रकार हमने आपको बताया इन्फिनिटिव के, simple infinitive, noun infinitive और दूसरा gerundial infinitive. अब इनके यूज देखते हैं कहाँ कहाँ होते हैं। जैसा कि आपको पता है कि noun infinitive पहले बात करें हम, या simple infinitive जिसका नाम है, तो वो Noun की तरह कार्य करता है, यानी इन्फिनिटिव जब वर्ब के साथ में Noun का भी काम करे तो वो नॉन इन्फिनिटिव हो जाता है, simple infinitive होता है, और ग्रामर में इसका ही सबसे ज्यादा यूज होता है। तो इसको, इसके यूज देखें तो आप पढ़ें इसको क्या लिखा हुआ है, क्योंकि simple infinitive का प्रयोग Noun की भांति होता है, ये हमने आपको बता दिया। simple infinitive इसलिए इसको नॉन इन्फिनिटिव भी कहते हैं, क्योंकि इसका प्रयोग Noun की भांति होता है। अतः कोई इन्फिनिटिव तभी Simple या नॉन इन्फिनिटिव होता है जब उसका प्रयोग Noun की भांति वाक्य के पांच स्थानों पर होता है। यदि आप Noun के फंक्शन को पढ़ेंगे तो Noun के फंक्शन क्या होते हैं कि वो किन-किन जगह पर रख करके वो Noun कहलाता है कोई भी शब्द, तो आप जानेंगे कि ये कंडीशन होती हैं जो हम आपको स्क्रीन पर लिख रहे हैं। ये पांच कंडीशन जहां फॉलो होती हैं किसी वर्ड के लिए या किसी सेंटेंस के लिए, जब आप क्लॉज में भी पढ़ेंगे तो नॉन क्लॉज भी वही होता है जो Noun को फॉलो करता है। तो इसी प्रकार से नॉन इन्फिनिटिव या simple infinitive वही है जो Noun की फंक्शंस को फॉलो करे, Noun की कंडीशन को फॉलो करे। और Noun की कंडीशंस क्या होती हैं, कोई भी वर्ड कब Noun होता है, तो कोई भी इन्फिनिटिव कब नॉन इन्फिनिटिव होगा, सबसे पहले सब्जेक्ट टू द वर्ब, जब वो क्रिया का कर्ता हो, ऑब्जेक्ट टू द वर्ब, जब वो किसी क्रिया के कर्म के रूप में काम करे, ऑब्जेक्ट के रूप में काम करे, या कॉम्प्लीमेंट टू द वर्ब, किसी क्रिया के पूरक के रूप में काम करे, यानी कि उस क्रिया का अर्थ ही तब निकलता हो जब तक कि हम उसमें कुछ जोड़ न दें, पूरक न लगा दें, तो इसको कॉम्प्लीमेंट टू द वर्ब कहते हैं। और चौथी कंडीशन है ऑब्जेक्ट टू द प्रीपोजिशन, यानी जब कोई इन्फिनिटिव किसी प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में काम करे, कर्म के रूप में काम करे, तब वो नॉन इन्फिनिटिव होगा, simple infinitive होगा। और आखिरी पांचवी कंडीशन है एज एन ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, किसी ऑब्जेक्ट के पूरक के रूप में काम करे। यहाँ पहले है वर्ब का कॉम्प्लीमेंट और फिर है ऑब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट। तो ये पांच कंडीशन को आप समझेंगे, देखेंगे तो ये तभी वो कोई भी इन्फिनिटिव नॉन इन्फिनिटिव कहलाएगा जब वो इन पांच कंडीशन को फॉलो करता है। अब सबसे पहली कंडीशन आप देखें, सब्जेक्ट टू द वर्ब, यानी कोई इन्फिनिटिव सब्जेक्ट का करता हो। तो आप देखें जब कोई इन्फिनिटिव क्रिया के पहले यानी कि सब्जेक्ट के स्थान पर। क्रिया के पहले यानी क्या होता है, सब्जेक्ट, कर्ता, तो सब्जेक्ट के स्थान पर आती है कोई भी इन्फिनिटिव। जब सब्जेक्ट की जगह पर आए क्रिया के पहले तो वह simple infinitive होता है। ये पहली कंडीशन है, सब्जेक्ट टू द वर्ब। इस प्रकार वह सब्जेक्ट का कार्य करता है। यानी कोई इन्फिनिटिव जब सब्जेक्ट की जगह आ गया, क्रिया के पहले आ गया, तो वो सब्जेक्ट टू द वर्ब की कंडीशन को फॉलो करेगा। तो यहाँ उदाहरण से आप देखें, to find fault is easy, ठीक है, <clears throat> गलती ढूंढना सरल है, तो ढूंढना, ठीक है ना, नानी ने आता है सब्जेक्ट टू द वर्ब। अब यहाँ देखें टू फाइंड इन्फिनिटिव है, noun infinitive है, simple infinitive है, जो यहाँ सब्जेक्ट का काम कर रहा है इस वर्ब के लिए। इज जो वर्ब है, इस इज वर्ब के लिए टू फाइंड इन्फिनिटिव लगा हुआ है, तो ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो सब्जेक्ट टू द वर्ब की कंडीशन हो गई यहाँ पर, तो ये नॉन इन्फिनिटिव हो जाता है। इस प्रकार से इन्फिनिटिव जब स्टार्टिंग में आ जाए, सब्जेक्ट की जगह पर आ जाए। जैसे और उदाहरण देखें, टू एर इज ह्यूमन, तो एर जो इज वर्ब के लिए सब्जेक्ट का काम कर रहा है। To walk is a good exercise, तो टू वॉक इज के लिए सब्जेक्ट का काम कर रहा है। To live for others is our goal, to live यहाँ पर इस इज के लिए सब्जेक्ट का काम कर रहा है। To bear injustice is cowardice, ठीक है ना, अन्याय सहन करना कायरता है, तो यहाँ टू बियर इन्फिनिटिव है जो कि इस इज वर्ब के लिए सब्जेक्ट का काम कर रहा है। तो ये condition subject to the verb follow करे तो वो simple infinitive या नॉन इन्फिनिटिव हो जाता है। दूसरी कंडीशन क्या होती है, ऑब्जेक्ट टू द वर्ब, यानी किसी क्रिया के कर्म के रूप में काम करे। यहां देखें, जब कोई इन्फिनिटिव ट्रांजिटिव वर्ब, सकर्मक क्रिया, आप जानते हैं ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब दो प्रकार की वर्ब होती है, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। तो ट्रांजिटिव वर्ब सकर्मक, जिसमें कि कर्म रहता है। तो जब ट्रांजिटिव वर्ब हो और उसके तुरंत बाद में ऑब्जेक्ट के रूप में आए कोई भी इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव जब ट्रांजिटिव वर्ब के तुरंत बाद में कहां आए, ऑब्जेक्ट की जगह पर, कर्म की जगह पर। अर्थात दूसरी तरीके से हम ये भी कह सकते हैं, इसकी पहचान कैसे होगी, अर्थात यदि वाक्य की क्रिया में व्हाट का प्रश्न किया जाए तो इन्फिनिटिव उत्तर में आ जाए, तो वो ऑब्जेक्ट टू द वर्ब की कंडीशन फॉलो करता है, ठीक है ना, तो वह simple infinitive होती है। इस प्रकार simple infinitive ऑब्जेक्ट का कार्य करता है, ऑब्जेक्ट टू द वर्ब, ठीक है ना। जैसे ये सेंटेंस देखें, he likes to live with you, sorry, वह तुम्हारे साथ रहना पसंद करता है, ठीक है ना। अब हम यहां लाइक से प्रश्न करें व्हाट क्या पसंद करता है, तो वो क्या जवाब आएगा? रहना पसंद करता है, ठीक है ना। तो यहाँ हम इस वर्ब से ये क्वेश्चन करेंगे व्हाट का क्या, तो फिर आंसर में हमको इन्फिनिटिव मिल जाएगा, यानी जो ऑब्जेक्ट है वो मिल जाएगा। She loves to sing, वह गाना पसंद करती है, तो लव्स से पूछा व्हाट, क्या पसंद करती है, क्या प्यार करती है, तो गाना पसंद करती है, गाना, गाने को प्यार करती है। अब यहाँ और उदाहरण देखें, शी वांट्स टू गो, तो यहाँ आप देख सकते हैं टू गो, यहाँ पर ये वांट्स तो वर्ब है, फाइनाइट वर्ब है, टू गो नॉन फाइनाइट है, क्योंकि वांट्स जो है एस लग गया, ये शी से प्रभावित है, शी इसका सब्जेक्ट है, टू गो का सब्जेक्ट शी नहीं है, टू गो का कोई सब्जेक्ट नहीं है, टू गो यहाँ ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। तो ऑब्जेक्ट टू द वर्ब की कंडीशन है, वर्ब है वांट जिसका ऑब्जेक्ट है to go. I like to obey cards, मैं ताश खेलना पसंद करता हूं, तो यहाँ लाइक वर्ब है और इसका ऑब्जेक्ट है टू ओबे, यानी टू ओबे जो इन्फिनिटिव है यहाँ पर वो ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। <clears throat> She refuse to obey her husband, तो यहाँ पर देखिए रिफ्यूज्ड वर्ब है और टू ओबे ऑब्जेक्ट है, उसने अपने पति की आज्ञा मानने की मनाही कर दी, तो रिफ्यूज्ड में देखिए सेकंड फॉर्म आ गया, यानी जो वर्ब फाइनाइट वर्ब होती है वो इस टेंस के नंबर के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाती है, कभी उसमें ऐसा ही आ जाता है, कभी सेकंड फॉर्म आ जाती है। ये फाइनाइट वर्ब होती है जो सब्जेक्ट और टेंस के अनुसार चेंज होती है, नंबर के अनुसार चेंज होती है, परंतु इन्फिनिटिव में कोई चेंज नहीं होता। To go, to obey, to, ये जो आप देख रहे हैं इनमें कोई चेंज नहीं है, ठीक है। तो इसलिए इनको नॉन फाइनाइट कहते हैं, ये असीमित होती हैं, इनका सब्जेक्ट टेंस से कोई प्रभाव नहीं होता है। आई लव टू प्ले, तो यहाँ देखिए टू प्ले इन्फिनिटिव है, लव वर्ब है जिसके लिए टू प्ले ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। I want to right, मैं लिखना पसंद करता हूँ। I wish to wait there, यहाँ टू वेट इन्फिनिटिव है जो विश के लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। The young man wanted to join the army, the young man wanted, the wanted देखिए सेकंड फॉर्म हो गया, पास्ट टेंस हो गया, तो टेंस के अनुसार ही चेंज हो जाती है वर्ब, फाइनाइट वर्ब। पर टू ज्वाइन यहाँ कोई चेंज नहीं है, टू ज्वाइन यानी to plus first form infinitive as it is रहता है, वो टेंस नंबर के अनुसार चेंज नहीं होता है। तो यहाँ टू ज्वाइन क्या है, इस वांटेड वर्ब के लिए ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। They decided to hold a meeting, तो डिसाइडेड देखिए आप सेकंड फॉर्म पास्ट टेंस हो गया, टू होल्ड, अब to hold to plus first form infinitive है जो ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है इस डिसाइड वर्ब के लिए, कोई चेंज नहीं है। तो ये आपने देखा दूसरी condition object to the verb. तीसरी आते हैं हम noun infinitive या simple infinitive कब होता है। तीसरी कंडीशन है कॉम्प्लीमेंट टू द वर्ब। तो इसको आप पढ़ेंगे स्क्रीन पर। जब कोई इन्फिनिटिव अपूर्ण क्रियाओं, अपूर्ण क्रियाएं कौन सी होती हैं, is R M was were Seem, appear, mark, see, hear, इनको हम अपूर्ण क्रिया या कॉम्प्लीमेंट्री वर्ब कहते हैं, क्योंकि जब तक इनके साथ में कुछ ऑब्जेक्ट न लग जाए तब तक ये अपना अर्थ पूरा नहीं दे पाती हैं। तो इनको कुछ न किसी चीज की जरूरत पड़ती है। पूरक आप समझते हैं, पति पत्नी का पूरक होता है, पति यदि है तो पत्नी होगी, पत्नी है तो पति होगा, पूरक होते हैं एक दूसरे के। इसी प्रकार से ये वर्ब है, इन वर्ब को कोई ना कोई ऑब्जेक्ट लगता है। जब तक ऑब्जेक्ट नहीं होगा तब तक इनको हम अपूर्ण क्रियाएं कहेंगे, ये पूर्ण नहीं होती हैं। तो ऐसी वर्ब के लिए हमको कॉम्प्लीमेंट की जरूरत पड़ती है। तो जब इन्फिनिटिव हो इन क्रियाओं के साथ में पूरक का काम करे इन्फिनिटिव, तो वो कंडीशन फॉलो करता है कॉम्प्लीमेंट टू द वर्ब। तो कोई भी इन्फिनिटिव अपूर्ण क्रियाओं के पश्चात आता है तो वह सिंपल इन्फिनिटिव होता है, ठीक है ना। इस प्रकार वह कॉम्प्लीमेंट का कार्य करती है। जैसे ये देखें, her desire is to see me again, उसकी इच्छा है। अब इज यहां पर वर्ब है, टू सी इन्फिनिटिव लग गया है जो कि कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, क्योंकि यदि हम यहां केवल इतना लिख दें हर डिजायर इज, उसकी इच्छा है, अब ये पता नहीं चल रहा डिजायर इच्छा क्या है, जब तक कि हम उसमें कुछ जोड़ न दें तो पता नहीं लगेगा कि ये क्या बताना चाह रहा है। तो her desire is to see me again, तो उसकी इच्छा है, क्या है इच्छा, मुझे द्वारा देखने की, ठीक है ना। तो ये जब लगा तब जाकर के सेंटेंस का अर्थ पूरा हुआ। तो इज आर, ये is are am was were, seem, appear, mark, see, hear, ये कुछ ऐसी वर्ब है जो कॉम्प्लीमेंट का काम करती हैं। He is to sell her car, अब यहाँ देखिए इज के बाद में टू सेल आया है, तो ये इस वर्ब के लिए कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है, वो अपनी कार बेचना चाहता है। She was to go to Bhopal, या वाज के बाद टू गो आया है। To see is to believe, अब यहाँ इज के बाद में टू बिलीव आ गया है। My greatest pleasure is to guide, is के बाद टू गाइड आ गया है। तो ये तीसरी कंडीशन हुई। चौथी condition object to the preposition, जब कोई इन्फिनिटिव किसी प्रपोजिशन के बाद आए, यानी आप देखें जब कोई इन्फिनिटिव किसी प्रपोजिशन, प्रपोजिशन वर्ड कौन से होते हैं, on, in, upon, sorry, on, in, upon, above, over, with, by, from, since, for, into, within, among, between, ये छोटे छोटे जो शब्द होते हैं, विभक्तियां हिंदी में बोलते हैं इनको। जब इनके बाद में कोई इन्फिनिटिव आती है, ठीक है ना, इन्फिनिटिव जब इन प्रपोजिशन के बाद में आती है तो भी वो क्या होती है, सिंपल इन्फिनिटिव होती है और प्रपोजिशन के ऑब्जेक्ट का काम करती है, कर्म का काम करती है, क्योंकि ये प्रपोजिशन के बाद आती है। प्रपोजिशन के बाद में कोई आए तो उसका कर्म होगा, ऑब्जेक्ट होगा। कोई भी चीज पहले आती है तो सब्जेक्ट होती है, बाद में आती है तो वो ऑब्जेक्ट होती है। तो ऑब्जेक्ट टू द प्रीपोजिशन, ये कंडीशन है। जैसे यहां देखा, the bus is about to start, bus start होने को है, स्टार्ट होने वाली है, तो यहां आप देखें अबाउट प्रीपोजिशन है और उसके बाद टू स्टार्ट इन्फिनिटिव है जो इस प्रीपोजिशन अबाउट के बाद में आया है।
ये देखिए she is about to come, तो अबाउट प्रीपोजिशन है, उसके बाद टू कम आया है। You had no choice but to obey, यहाँ बट प्रीपोजिशन का काम कर रहा है, टू ऑबे इन्फिनिटिव है, बट यहाँ कंजंक्शन नहीं है, बट यहाँ पर प्रीपोजिशन का काम कर रहा है। हम यहाँ नीचे लिख रहे हैं, यहाँ बट का प्रयोग एक्सेप्ट, यानी इसका हिंदी में अर्थ होता है के सिवा, अलावे, छोड़कर के अर्थ में प्रीपोजिशन के रूप में हुआ है। यानी सेंटेंस का अर्थ क्या है, तुम्हारे पास आज्ञा पालन करने के सिवा, बट का अर्थ क्या है यहाँ पर, के सिवा, तुम्हारे पास आज्ञा पालन करने के सिवा कोई विकल्प नहीं था। तो बट का अर्थ यहाँ पर आप मान लें प्रीपोजिशन के रूप में है, तो प्रीपोजिशन के बाद इन्फिनिटिव। ये सेंटेंस देखें, nowadays we want nothing but to earn, यहाँ भी बट का अर्थ देखें आप के सिवा, आजकल हम लोग पैसा कमाने के सिवा कुछ नहीं चाहते हैं। Nowadays we want nothing but to earn. The match is yet to finish, यहाँ येट भी प्रीपोजिशन का काम कर रहा है और टू फिनिश यहाँ पर इन्फिनिटिव है। तो किसी प्रीपोजिशन के बाद में जब इन्फिनिटिव आ जाता है तो भी वो सिंपल और नॉन इन्फिनिटिव होता है। यह हमने लिख दिया है, यहाँ पर बट का प्रयोग ये है, ये इसके रूप में होता है। इन वाक्यों में इन्फिनिटिव का प्रयोग प्रीपोजिशन अबाउट, बट और येट के ऑब्जेक्ट के रूप में किया गया है, कर्म के रूप में किया गया है। आखिरी कंडीशन है एज एन ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट, यानी किसी ऑब्जेक्ट कर्म के कॉम्प्लीमेंट के रूप में काम हो, ऑब्जेक्ट के पूरक के रूप में कोई इन्फिनिटिव काम करे। यहाँ देखें आप, आई सॉ हर गो, यहाँ पर her, I bade him go, I shall you, I shall have you realise your mistake, यहाँ हर, हिम, यू ये ऑब्जेक्ट है जिनके बाद में गो, ये रियलाइज, ये इन्फिनिटिव आए हैं जो कि विदाउट टू हैं। तो उपरोक्त वाक्यों में इन्फिनिटिव का प्रयोग ऑब्जेक्टिव कॉम्प्लीमेंट के रूप में हुआ है। इन वाक्यों में ऑब्जेक्ट क्या है, क्रमशः हर, हिम, यू है तथा इन्फिनिटिव इन ऑब्जेक्ट्स के पूरक के रूप में प्रयुक्त हुए हैं तथा ये सभी बेयर इन्फिनिटिव हैं। तो यहाँ भी simple infinitive हो जाता है। अब आपको देखते हैं, ये तो आपने देखा use of simple infinitive या नॉन इन्फिनिटिव, पांच कंडीशन नॉन वाली हमने आपको बता दी। अब हमको सीखना है gerundial infinitive का उपयोग कहाँ होता है, use of gerundial infinitive, या इसको क्वालिफाइंग इन्फिनिटिव भी कहते हैं, क्योंकि क्वालिफाइंग वर्ड का उपयोग कहाँ हो जाता है, जब हम कोई एडजेक्टिव या एडवर्ब के रूप में काम करते हैं, ठीक है ना। तो gerundial infinitive एडजेक्टिव एडवर्ब की तरह काम करते हैं वर्ब के अलावा। तो क्योंकि gerundial infinitive, जिसको बोलेंगे infinitive with to का प्रयोग एडजेक्टिव और एडवर्ब की भांति होता है, अतः यह इन्फिनिटिव निम्न पार्ट्स ऑफ स्पीच की विशेषता बताते हैं। क्योंकि कोई भी एडजेक्टिव एडवर्ब कब होता है, जब वो किसी Noun की विशेषता बताए, किसी वर्ब को क्वालिफाई करे, मॉडिफाई करे, किसी एडजेक्टिव को मॉडिफाई करे, पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई करे, मॉडिफाई करे, तो वो फिर Gerundial infinitive हो जाता है वो इन्फिनिटिव। तो ये चार पांच, ये चार कंडीशन को ये फॉलो करता है, तो इसीलिए इसको gerundial infinitive कहते हैं। सबसे पहली कंडीशन है टू मॉडिफाई या क्वालिफाइंग ए Noun, किसी Noun की विशेषता बताए उसको मॉडिफाई क्वालिफाई करे, या फिर to modify qualifying a verb, किसी क्रिया को मॉडिफाई करे। तीसरा टू मॉडिफाई एन एडजेक्टिव, किसी एडजेक्टिव को मॉडिफाई करे, या to modify the whole sentence, पूरे सेंटेंस को ही मॉडिफाई करे, तब वो gerundial infinitive होता है। ठीक है ना। यहाँ देखें to modify qualifying a noun, noun को किस प्रकार से मॉडिफाई करता है, तो यह दिख रहा है जब कोई इन्फिनिटिव यह बताती है कि कोई व्यक्ति या वस्तु किस लिए है तो वह gerundial infinitive होता है। किस लिए है वो वस्तु, जब कोई इन्फिनिटिव ये बताता है। इस प्रकार वो Noun की विशेषता बताने का कार्य करती है। जैसे he has no money to buy, तो यहां पर मनी देखिए Noun है जिसके बाद में इन्फिनिटिव आया है, तो यहां पर ये Noun की विशेषता बता रहा है, तो ये gerundial infinitive है। दूसरा देखें this is a house to let, ठीक है, यह घर किराए के लिए है। तो हम बात करें कि यह घर किस लिए है, घर किस लिए है, पैसा किस लिए है, पैसा काहे के लिए है, खरीदने के लिए। तो ये जब किस लिए का प्रश्न करते हैं, घर किस लिए है, किराए पर रहने के लिए, तो ये gerundial infinitive हो जाता है। That is a pen, वह पेन है। अब किस लिए है पेन, टू राइट विथ, लिखने के लिए। Here is an able young man, यहाँ एक समर्थ योग्य जवान आदमी है। टू टीच यू, किस लिए है, तुम्हें पढ़ाने के लिए। Here is my brother to help her, यहाँ मेरा भाई है, किस लिए है मेरा भाई, टू हेल्प हर, आप उसकी मदद करने के लिए। तो यहाँ पर ये Noun को क्वालिफाई कर रहे हैं, यानी मनी, हाउस, पेन, ठीक है ना, इनके बाद में इन्फिनिटिव आया है, तो इसलिए ये gerundial infinitive है, क्योंकि ये एडजेक्टिव का काम करते हैं। अब वर्ब को क्वालिफाई कर रहे हैं, Noun को क्वालिफाई कर रहे हैं। ये देखिए आप यहाँ पर वर्ब को मॉडिफाई की कंडीशन है, to modify qualifying a verb, यानी जब कोई Infinitive with to का प्रयोग एडवर्ब की तरह किसी वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए, क्योंकि एडवर्ब क्या करता है, वर्ब को क्वालिफाई करता है, तो इन्फिनिटिव भी एडवर्ब की तरह काम करने लगे, यानी वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए काम करे, यानी उस वर्ब का उद्देश्य, कारण या रिजल्ट, फल बताती है, तो वो gerundial infinitive होता है। इस प्रकार वो वर्ब की विशेषता बताता है, यानी इन्फिनिटिव जब एडवर्ब की तरह काम करे, वर्ब की विशेषता बताए, तो वो gerundial infinitive हो जाता है। जैसे he came to see her sister, वह उसकी बहन से मिलने, मिलने आया, तो यहाँ पर उद्देश्य क्या था, देखने का या मिलने का, पर्पस क्या था, उसकी बहन के पास आने का उद्देश्य क्या था? देखने, देखना। She works to earn a living, वह जीने के लिए कमाता है। तो उद्देश्य क्या है कमाने का? जीना। We loved to see her foolishness, ये कारण है, ठीक है। वह उसकी मूर्खता को देख करके हंसी, तो हंसने का कारण उसकी मूर्खता। He started weeping to see the dead body of her brother, तो यहाँ भी कारण है कि वह अपने भाई की मरी हुई बॉडी को देख करके उसने रोना शुरू कर दिया। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये तीसरी condition, to point modify an adjective. जब एडजेक्टिव को मॉडिफाई करें, जब कोई एडजेक्ट, जब कोई इन्फिनिटिव विथ टू का प्रयोग एडवर्ब की तरह किसी एडजेक्टिव को क्वालिफाई करने के लिए होता है, कि, क्योंकि एडवर्ब जो है वो एडजेक्टिव को भी क्वालिफाई करता है, वर्ब को भी क्वालिफाई करता है, तो जब ये काम वो करे तो gerundial infinitive होता है। जैसे she is too ill to do any work, यहाँ पर इल जो है वो एडजेक्टिव है, इसके बाद इन्फिनिटिव आया है टू do, तो she is too ill to do any work, वो ज़्यादा बीमार है, मतलब वो कोई काम नहीं कर सकती, इसका अर्थ ये है। He was surprise to see, surprise adjective है, जिसके बाद टू सी इन्फिनिटिव है। It is difficult to solve this sum, difficult adjective है, टू सॉल्व इन्फिनिटिव है। The girls were anxious to learn, anxious adjective है, टू लर्न इन्फिनिटिव है। She is unable to attend the college, unable adjective है, टू अटेंड इन्फिनिटिव है। तो जब एडजेक्टिव के बाद में इन्फिनिटिव आए तो वो gerundial infinitive हो जाता है। इसी प्रकार से होल सेंटेंस, पूरे सेंटेंस को जब मॉडिफाई करें इन्फिनिटिव तो भी वो gerundial infinitive हो जाता है। इन्फिनिटिव विथ टू का प्रयोग किसी सेंटेंस को क्वालिफाई करने के लिए किया जाता है। जैसे to tell the truth I forgot what I said, तो यहाँ पर टू टेल जो इन्फिनिटिव आया है वो इस पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई कर रहा है। To be honest, to be infinitive है, to be honest I indeed didn't recognise him. To swim in river is very easy. To tell the truth I forgot my promise, I was afraid so to speak. To be honest she is not going to help her. तो यहाँ पर ये जो इन्फिनिटिव हैं ये सभी gerundial infinitive हैं जो कि पूरे सेंटेंस को क्वालिफाई मॉडिफाई कर रहे हैं। अब यहाँ नोट करने वाली बात, अभी तक आप इस वीडियो में जो सीखे वो उसका निचोड़ ये है कि simple infinitive और नॉन इन्फिनिटिव एक ही बात है, दूसरा gerundial infinitive होता है। इन दोनों में क्या अंतर होता है? simple infinitive वर्ब के अलावा Noun का भी कार्य करता है और gerundial infinitive वर्ब के अतिरिक्त एडजेक्टिव और एडवर्ब का कार्य करता है। बस यही डिफरेंस आपको सीखना है। Simple infinitive non infinitive verb के अलावा Noun का कार्य करता है, gerundial infinitive वर्ब के अतिरिक्त क्या क्या काम करता है, एडजेक्टिव क्या एडवर्ब का कार्य करता है।
तो फॉर्म्स ऑफ इन्फिनिटिव की भी बात करें हम, यहाँ पर इन्फिनिटिव के रूप क्या-क्या होते हैं, जैसे हमने आपको बताया टू प्लस फर्स्ट फॉर्म होती है, इस तरीके से छह रूप होते हैं। तो इन्फिनिटिव का प्रयोग एक्टिव और पैसिव दोनों वॉइस में होता है। जब भी आप एक्टिव पैसिव वॉइस करेंगे तो दोनों में इन्फिनिटिव का यूज होता है। एक्टिव वॉइस में इसको चार और पैसिव वॉइस में केवल दो फॉर्म होते हैं। एक्टिव वॉइस में चार और पैसिव में दो होते हैं। ठीक है, इसमें Simple, अफर्मेटिव, नेगेटिव यानी Simple और नेगेटिव को एक ही माना है। यहाँ देखें आप, प्रेजेंट इन्फिनिटिव पहला रूप होता है जो कि to + infinitive या टू प्लस, फर्स्ट फॉर्म होती है यहाँ पर टू, तो to do, to go, to write, इस प्रकार से ये प्रेजेंट इन्फिनिटिव होता है Simple. अब प्रेजेंट इन्फिनिटिव का पैसिव क्या हो जाता है, टू के बाद में बी लग जाता है, to be plus third form हो जाएगी past participle, to be done, to be gone, तो ये प्रेजेंट इन्फिनिटिव हो जाएगा पैसिव वॉइस में। अब देखें आप प्रेजेंट इन्फिनिटिव नेगेटिव यानी टू में हम नॉट लगा देंगे, not to infinitive यानी not to do, not to go, तो ये प्रेजेंट का ही इन्फिनिटिव होगा परंतु नेगेटिव होगा। तो प्रेजेंट के तीन देखे आपने, एक तो Simple देखा to first form, to do, to go, फिर नेगेटिव देखा not to go, not to do, इसका पैसिव होगा तो टू बी डन, पैसिव में टू बी हो जाएगा और थर्ड फॉर्म हो जाएगी। तीसरा चौथा प्रकार है प्रेजेंट कंटिन्यूअस इन्फिनिटिव में, तो टू बी में I N G लग जाता है तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस वाला इन्फिनिटिव हो जाता है, to be doing, to be going, इस प्रकार से। फिर देखें परफेक्ट इन्फिनिटिव, ये तीसरा प्रकार होता है। आप देखें परफेक्ट इन्फिनिटिव, तो यहाँ टू हैव के बाद पास्ट participle, टू हैव के बाद third form, to have gone, to have done, तो ये परफेक्ट इन्फिनिटिव होता है। परफेक्ट इन्फिनिटिव पैसिव वॉइस, यानी इसी परफेक्ट इन्फिनिटिव का पैसिव क्या होगा, टू हैव में बीन लग जाएगा, टू हैव बीन और फिर पास्ट participle यानी थर्ड फॉर्म, तो to have been done, to have been written, ये परफेक्ट इन्फिनिटिव का पैसिव फॉर्म है। फिर परफेक्ट कंटिन्यूअस आता है आखिरी में इन्फिनिटिव एक्टिव वॉइस के रूप में, तो टू हैव बीन में वर में I N G, to have been doing, to have been writing, तो चार आपके एक्टिव वॉइस में हैं और दो पैसिव फॉर्म में हैं, इस प्रकार से तो ये आपके इन्फिनिटिव के फॉर्म्स हो गए। इनके बारे में हम और भी आगे आपको जब ट्रांसलेशन का वीडियो बनाएंगे, इन्फिनिटिव के ट्रांसलेशन sentences का वीडियो, उसमें आपको इन सभी रूपों के बारे में डिटेल में बताएंगे। परंतु उससे पहले हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाले हैं बेयर इन्फिनिटिव क्या होते हैं, यानी इन्फिनिटिव विदाउट टू। आपने इस वीडियो में Infinitive with to देखा, अगले वीडियो हम जारी करेंगे उसमें बेयर इन्फिनिटिव बताएंगे कि उनका यूज क्या होता है Infinitive विदाउट to, एग्जाम के लिए वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आपने ये पूरा वीडियो देखा, thank you पूरा वीडियो देखने के लिए। अभी तक M.P.english classes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। मोबाइल में देखिए आप लाल कलर से सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा होगा, इसको आप टच करेंगे तो Channel subscribe M P English classes हो जाएगा। बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। दबाएंगे, टच करेंगे, तीन ऑप्शन आएंगे। सबसे ऊपर का ऑप्शन आएगा ऑल। इस ऑल के ऑप्शन को आप दबाएंगे तो मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा वो तुरंत आपके मोबाइल पर नोटिफिकेशन के रूप में पहुंच जाएगा। और इसी तरह की ग्रामर के वीडियो आपको चाहिए तो हमने M.P.english classes की प्लेलिस्ट अपने यूट्यूब चैनल पर बना रखी है। आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको राइटिंग स्किल रिलेटेड, ग्रामर के अन्य रिलेटेड, टेंस रिलेटेड सारे वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको नॉन फाइनाइट का वीडियो जरूर मिलेगा, उसको आप देखना न भूलें। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।